Hello friends, I am Pratibha and again welcome to teaching channel. आज का जो वीडियो हमारा होने वाला है वो है nature of education के ऊपर, यानी कि जो education है, शिक्षा जो है उसकी प्रकृति किस तरीके की होती है उसके ऊपर आज का हमारा वीडियो होने वाला है। education के ऊपर जो एक प्रॉपर वीडियो है कि education क्या होती है, कंसेप्ट ऑफ education और डेफिनेशन ऑफ education, इसको हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में अपलोड कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो उसे जस्ट चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है हमारे टॉपिक्स जो है b.ed first semester के समकालीन भारत और शिक्षा, यानी कि paper 2 से हम जो है ले रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है वो है nature of education, ठीक है। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप इसे जरूर सब्सक्राइब करें और पास ही पड़े बेल आइकन को जरूर दबाएँ, जिससे जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिएगा इस वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर स्क्रीन पे हमें दिख रहा है शिक्षा की प्रकृति किस तरीके की होती है। तो यहाँ पे हमने कुछ पॉइंट्स को लिया है। फर्स्ट है इसमें शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है, यानी कि education as a process of social development, ठीक है। शिक्षा के द्वारा एक समाज का डेवलपमेंट होता है, इस तरीके की ये प्रक्रिया है, ठीक है। सेकेंड है शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, यानी कि education is a dynamic process, गतिशील प्रक्रिया है, ठीक है, जो निरंतर चली आ रही है, चलती रहेगी आगे भी। थर्ड है शिक्षा एक द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, यानी कि बाइपोलर प्रोसेस है, जिसके दो ध्रुव होते हैं, ठीक है। यहाँ पे द्विध्रुवीय की बात की गई है, तो यानी कि education के दो ध्रुव होते हैं। फोर्थ है इसमें शिक्षा अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है, education is a continuous process, ठीक है, लगातार चली आ रही जो प्रक्रिया है। फिफ्थ है शिक्षा विकास की प्रक्रिया है, डेवलपमेंट प्रोसेस है। और जो लास्ट पॉइंट इसमें है शिक्षा सर्वांगीण विकास की प्रक्रिया है, यानी कि ऑल राउंड डेवलपमेंट ये आपका करती है या फिर ऑल ओवर डेवलपमेंट ये आपका करती है education, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि जितने भी हमने ये 6 पॉइंट लिए हैं इनको किस तरीके से हम थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं यहाँ पर, ठीक है। फर्स्ट है इसमें शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है, यानी कि सोशल डेवलपमेंट की प्रक्रिया हमने बोला यहाँ पर, ठीक है। यानी कोई भी पर्सन है वो कहीं ना कहीं से अपने जो समाज है उससे कनेक्ट रहता है, ठीक है। सो समाज के थ्रू उसे जो education मिलती है उसी education का प्रयोग आगे समाज को बनाने के लिए करता है या फिर समाज में रहने के लिए भी करता है, ठीक है। तो वही चीज है कि मतलब जिस तरीके की education उसे दी जाएगी वो उसी तरीके की education का प्रयोग आगे करेगा, ठीक है। चाहे वो समाज को बदल, बदलाव के लिए करेगा या फिर समाज को आगे बढ़ाने के लिए करेगा। तो बेसिकली शिक्षा के द्वारा ही समाज का डेवलपमेंट होता है। वो डिपेंड करता है कि किस तरीके की education उस किसी पर्टिकुलर पर्सन को दी जा रही है।
सेकंड है यहाँ पे शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, education is a dynamic process, ठीक है। गतिशील प्रक्रिया है मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को लगातार हस्तांतरित की जा रही है, ऐसी प्रक्रिया है education, ठीक है। कई साल पहले, हजार साल पहले या दो हजार साल पहले हम तो नहीं थे यहाँ, लेकिन हमें पता है कि उस समय पर क्या चीजें हुई होगी। थ्रू बुक्स, हम बुक्स के थ्रू हम जानते हैं ये चीजें, ठीक है, इंटरनेट के थ्रू हम ये चीजें जानते हैं, तो वो हमें किस तरीके से मिल रही है, हमें पीढ़ी दर पीढ़ी मिल रही है, ठीक है, मीडियम है उसके बीच में कोई एक, तो मतलब education भी हमें ये देता है कि education के द्वारा ही ये चीज पॉसिबल है, शिक्षा के द्वारा, कि जो भी चीज हमारे पिछले टाइम में जो भी पीढ़ी दर पीढ़ी हमारा पिछला था वो अब हम आगे अपने आने वाली पीढ़ी को देते हैं। तो ये ये काम भी कौन करती है हमारे, किस कौन हेल्प करती है, education, शिक्षा हमारा इस काम में मदद करती है। थर्ड पॉइंट इसमें है शिक्षा एक द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, यानी कि ये बाइपोलर प्रोसेस है, ठीक है, इसके दो ध्रुव होते हैं। फर्स्ट है इसमें टीचर और सेकंड है इसमें स्टूडेंट, ठीक है। टीचर यानी कि एजुकेटर जो शिक्षा दे रहा है वो, और जो शिक्षा ग्रहण कर रहा है वो एजुकेट स्टूडेंट, ठीक है। बिना किसी पर्टिकुलर मतलब इन दो ध्रुवों का होना बहुत आवश्यक है education के लिए, प्रॉपर एक education के लिए। इनमें से कोई भी एक होगा तो education का जो प्रोसेस है वो फुलफिल नहीं हो पाएगा ठीक से, ठीक है। तो यानी कि शिक्षा एक द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, इसमें टीचर और स्टूडेंट दोनों का होना बहुत ही आवश्यक है। फोर्थ पॉइंट है शिक्षा अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है, यानी कि कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, यानी कि जन्म से लेके मृत्यु तक ये लगातार चलती रहती है, ठीक है। एक बच्चा जब जन्म लेता है उसके बाद से मृत्यु तक, ठीक है, कोई भी पर्सन जब मरता है उससे पहले तक वो कुछ ना कुछ सीखता रहता है, ठीक है, चाहे वो फॉर्मल education हो या फिर इनफॉर्मल education हो, ये दोनों के दोनों इसमें लिए जाते हैं, ठीक है। मतलब जन्म से लेके मृत्यु तक कोई भी पर्सन कुछ ना कुछ सीखता रहता है, इसी को कहते हैं कि education is a continuous process, यानी कि लगातार चलने वाली ये प्रक्रिया है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें पॉइंट नंबर फिफ्थ, शिक्षा विकास की प्रक्रिया है, डेवलपमेंट प्रोसेस है, ठीक है। कुछ जिस समय पे मानव का जो है इतिहास में मानव जिस तरीके से का था, मतलब वो एक पशु के समान व्यवहार करता था, ठीक है, किसी भी टाइम खा लिया, किसी भी टाइम सो लिए, ठीक है, किस तरीके से रहना है वो नहीं पता था, ठीक है। लेकिन क्या है, पीढ़ी दर पीढ़ी अब आगे आज के टाइम में काफी डिफरेंट डिफरेंस है इसमें, और एक मानव जो है वो विकास कर चुका है अपना, ठीक है, उसे पता है कि चार लोगों के सामने किस ढंग से रहना है, ठीक है, किस समय पे खाना है, किस तरीके का खाना है, ये सब चीजें उसे पता है। तो शिक्षा एक विकास की प्रक्रिया है, यानी कि आपकी इंद्रियों का विकास होता है शिक्षा द्वारा, आपका डेवलपमेंट होता है, विकास होता है शिक्षा द्वारा, ठीक है।
तो शिक्षा आपकी इंद्रियों में विकास करती है, जिससे कि आप एक पशु के से अलग होते हो। मानव को सबसे उच्च दर्जा दिया गया है सारी ही जीवों में, क्योंकि मनुष्य भी एक जीव है, तो सिर्फ और सिर्फ शिक्षा के द्वारा है। सिक्स्थ पॉइंट यहाँ पे है, शिक्षा सर्वांगीण विकास की प्रक्रिया है, ठीक है। एक तो बोला गया कि विकास की प्रक्रिया है और यहाँ पर बोला गया है कि सर्वांगीण विकास की प्रक्रिया है, मतलब ये आपका ऑल ओवर डेवलपमेंट करती है, यानी कि ऑल राउंड डेवलपमेंट करती है। किस तरीके से शारीरिक विकास होता है शिक्षा के द्वारा, मानसिक विकास होता है, आपका मेंटल लेवल भी अच्छा होता है, सोशल डेवलपमेंट होता है, भावात्मक विकास होता है आपका, ठीक है। आपको पता होता है कि आप, आपको अपने भावनाओं पर कहाँ पर कंट्रोल रखना है, ठीक है, कहाँ पे किस पर्टिकुलर जगह पे आपको हंसना है, किस पर्टिकुलर जगह पे आपको अपने इमोशंस दिखाने हैं, ये काम भी education के थ्रू होता है, ठीक है। जिस पर्सन के पास ठीक ढंग की education नहीं होगी वो कहीं पे भी हंस जाएगा और कहीं पे भी रो जाएगा। तो वही चीज होती है कि भावात्मक विकास भी आपका education करती है और चारित्रिक विकास भी education के थ्रू होता है। तो यहाँ पे ये पांच चीजें जो हमने आपको बताई कि ये ये सारी चीजें क्या करती हैं, इन सारी चीजों का विकास जो है education के थ्रू होता है, ठीक है। तो I hope guys कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.